ब्रहमांड के सामने हमारी आवकाद दोस्तों आज हम जानने वाले हैं कि ब्रहमांड के सामने हम इनसान क्या है क्या है हम इनसानों की ब्रहमांड के सामने हैसिय इस वीडियो को देखने के बाद आपका घमंड चूर चूर हो जाएगा जब आप जानोगे कि ब्रह्मांड कितना बड़ा है और इतने बड़े ब्रह्मांड में हम कहां एक्जिस्ट करते हैं या फिर हमारा अस्तिस्ति इसके सामने कुछ मायने रखता भी है या नहीं जानने के लिए बीडियो को पूरा जरूर देखें दोस्तों आपको जानकर हरानी होगी कि हमारी धर्ती पर रहने वाले लोगों की संख्या यानि पूरी धर्ती की पॉपलेशन लगभग आठ अरब तक पहुँच चुकी है लेकिन धर्ती पर मवजूद यह सब आठ अरब लोग लौस एंजलिस जैसी जगा में समा सकते हैं लौस एंजलिस लगभग तेरा सो किलो मीटर के एरिय में फैला हुआ है अगर हम बात करें हमारी धर्ती की तो पूरी धर्ती लौस एंजलिस से काफी बड़ी है हमारी धर्ती का ब्यास यानि की धर्ती की मोटाई लगभग तेरा हजार किलो मीटर है वही पर चाद का ब्यास 3,500 किलोमीटर है चाद इतना बड़ा है कि इसके अंदर 1,000,000 हेमाले जैसे पहाड समा सकते हैं और हमारी धरती इतनी बड़ी है कि कि धर्ती के अंदर चाद जैसे लगभग 50 उपगरह समा सकते हैं तो आप समझ गए होंगे कि धर्ती कितनी बड़ी है तो दोस्तों जरा एक बार सोच कर देखिए धर्ती के सामने हम कहां टिकते हैं चाद धर्ती से 3,84,000 किलोमेटर की दूरी पर मवजूद है इस दूरी के अंदर सोलर सिस्टम के सभी आठोगरह समा सकते हैं अगर हम अपनी सूरज की बात करें तो हमारा सूर्य धर्ती से 15 करोण किलोमेटर की दूरी पर मवजूद है हमारे सूरज का व्यास लगभग 14,00,000 किलोमेटर है धर्ती की मुकाबले सूरज इतना बड़ा है कि इसमें 13,00,000 धर्ती समा सकती है यानि सूरज की बिशालता की कलपना आँख बंद करके भी नहीं कर सकते तो आप सोच लीजिए हम इनसान सूरज की बिशालता के सामने क्या आवकाद रहते हैं नसिर्ब इनसान बलकि सूरज की बिशालता की सामने धर्ती और चाद की भी कोई हैसियत नहीं दिखाई देती हमारे सूर मंडल के सबसे बिशाल काई ग्रह जुपिटर के अंदर हमारी धर्ती जैसे 1300 धर्तिया समा सकती है और जुपिटर जैसे हजार ग्रह सूरज के अंदर समा सकते हैं तो दोस्तों सूरज न सिर्व धर्ती बलकि जुपिटर की आवकाद से भी कई गुना बड़ा है लेकिन आवकाद की बात करें तो ये तो बस एक शुरुवात है अगर हम बात करें तो पूरे सौर मंडल की तो हमारे सौर मंडल का प्यास 287 आरब किलो मीटर है इतने बड़े सौर मंडल में हमारे आठो ग्रहों के साथ 5 बाउने ग्रह, लाको एस्टरोयड और करोडो मेटरोयड मौजूद है सौरज से लेकर नेप्चियून तक पूरी करीब साथे चार आरब किलो मीटर है ऐसे में अगर हम सौरज से लेकर नेप्चियून तक सौरज की लाइन बनाए तो इस लाइन में सौरज जैसे लगबग 3,000 सितारे समा जाएंगे तो आप समझ सकते हैं कि सोलर सिस्टम की साइज के सामने सौरज कितना छोटा है अगर पुलूटो से हम सौरज को देखें तो हमारा सौरज पुलूटो से कुछ ऐसा दिखाए देता है हमारा सौर मंडल पुलूटो के बाद भी कई गुना आगे तक फैला हुआ है यहां तक हम देख चुके हैं कि सौरज की साइज भी इतनी बड़े सौर मंडल के सामने काफी छोटी पड़ जाती है अगर हम और आगे की बात करें तो सौरज से और भी बड़े तारे अंतरिक्ष में मौजूद है यह है वेगा इस्टार जिसका ब्यास 38 लाग किलो मीटर है और इसमें सौरज जैसे लगबग 20 तारे समा सकते हैं इससे भी बड़ा तारा है आर्केट्रस जो 3 करोण 60 लाग किलो मीटर चोड़ा है इसमें सौरज जैसे 17,000 तारे समा जाएंगे और इसके और आगे चलने पर ब्रहमांड में एक और तारा है रिगेल जिसका ब्यास 11 करोण किलो मीटर है इसके अंदर आर्केट्रस जैसे 50 तारे समा जाएंगे और सौरज जैसे 4,85,000 तारे समा जाएंगे अब हम देख पा रहे हैं कि सौरज भी यहां आकर कितना चोटा पड़ रहा है चलिए और आगे चलते हैं यह है बीटल जूस जिसका ब्यास 11 करोण किलो मीटर है इसमें रिगेल जैसे लगभग 1400 तारे समा सकते हैं और सौरज जैसे लगभग 66 करोण तारे समा सकते हैं अब सोच लीजिए कि यहां आकर सूरज भी एक रेत के कण के बराबर लग रहा है इसके आगे हम मिलते हैं विवाई कैनिस मिजोरिस से जिसका ब्यास दो अरब किलो मीटर है और इससे भी बड़ा तारा है यह वाई स्कूटी जिसका ब्यास लगभग दो अरब 40 लाग किलो मीटर है और अब तक का अच्छा सबसे बड़ा तारा है स्टिपन संग 2-18 जिसका फैलाव तीन आरब किलो मीटर के बराबर है यानि इस तारी के अंदर सूरज जैसे 9 आरब 33 लाग तारे समा सकते हैं प्रहां मांड में अब तक इससे बड़ा कोई सी तारा नहीं मिला है और इस त तारे के अंदर धर्ति का अस्तित माने भी रखता है या नहीं अगर हम बात करें ब्रहां मांड में इससे बड़ी समझना होगी तो हम पहुंच जाते हैं कैट्स आई निविला के पास यह आकार में 0.4 प्रकास वर्स पड़ी है यानि प्रकास को भी इससे पार करने में चार महिने 26 दिन लगेंगे यह ब्रहामांड के सबसे बिशाल तारे की मुकाबले कितना बड़ा है इस निविला के अंदर इस्टेफन जैसे लगभग 3000 तारे समा जाएंगे और इससे बड़ा है फिलिक्स निविला है जिसका ब्यास पाच प्रकास वर्स है यानि प्रकास को इसे पार करने में 5 साल लगेंगे और इसमें इस्टेफन जैसे 15,000 तारे रखी जा सकते हैं इससे भी आगे है ओरियन नेबला जो 24 प्रकास वर्स चौड़ा है और इससे आगे मिलता है ओमेगा सेंटोरिक कंस्ट्लेजर जिसका ब्यास 150 लाइट प्रकास वर्स है और आप तक जि मंदाकनी आकाश गंगा जो की एक लाइट प्रकास वर्स के ब्यास में फैली हुई है यानि ये इतनी बड़ी है कि इसे पार करने में प्रकास को भी एक लाइट शाल लग जाएंगे और आपको बता दे कि प्रकास की गति तीन लाइट किलोमीटर प्रतिसेकंड है और हमारी धर्ति खत्म हो जाए तो इतनी बिशाल आकास गंगा को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है हमारा सूरज भी खत्म हो जाए तो भी इसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है ब्रहमांड का सबसे बड़ा तारा भी खत्म हो जाए तब भी इस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिर ब्रहमांड यहां भे खत्म नहीं होता इससे भी आगे चलने पर अगर हम हमारी पड़ोसी आकास गंगा एंडरोमीडा की बात करें तो यह हमारी गलेक्सी से दो गुना बड़ी है इस गलेक्सी के अंदर 10 खरब तारे मौजूद है अब तक जाने गए सबसे विशाल तारे स्टेफन सेंसे में इस गलेक्सी को भर दिया जाए तो इसमें 40,000 खरब खरब स्टेफन 218 जैसे तारे आ सकते हैं अगर हम और आगे 22-23 करोन प्रकास वर्स दूर जाएं तो हमें एक और आकास गंगा मिलती है UGC 2885 गलेक्सी जो की 4,63,000 प्रकास वर्स के ब्यास में फैली है यह हमारी गलेक्सी से 4 गुना बड़ी है और इसमें 50 खरब तारे मौजूद हो सकते हैं फिर्थवी से 100 करोन प्रकास वर्स दूर इससे भी और भयानक और बड़ी गलेक्सी है IC 1101 गलेक्सी जो की 40,000,000 प्रकास वर्स के ब्यास में फैली हुई है और इसमें 1,000 खरब तारे रहते हैं इसके अंदर 30,000 से भी ज्यादा मिलकी वी गलेक्सी जैसे आकास गंगाई समा सकती है और अगर हम इससे आगी चल कर और देखे तो इससे भी ज्यादा बड़ी गलेक्सी ब्रहमांड में मौजूद है जिसके सामने मिलकी वी आकास गंगा भी कुछ नहीं है बिर्थिवी से 300 करोन प्रकास वर्स दूर यह है अल्क्यूनेश गलेक्सी जो की एक करोन 60 लाग प्रकास वर्स जितने ब्यास में फैले हुई है इसमें हमारी मिलकी वी गलेक्सी जैसी 40 लाग गलेक्सी समा जाएगा अब हम ब्रहमांड के काफी बड़े स्केल पर पहुँच चुके है जहां हमारी गलक्सी जिसकी बिशालता की हम कलपना भी नहीं कर सकते वो अभी इसके सामने कुछ भी नहीं है लेकिन अब अगर हम और आगे चले और पुरे ब्रह्मांड की बात करें तो हमारा पुरा ब्रह्मांड जिसे हमने अभी आभजल किया है वो 93 अरब प्रकास वर्ष के ब्यास में फैला हुआ है और इसके अंदर आयसी 200 अरब गलेक्सी मौजूद है और ब्रहमांड के सामने तो सबसे बड़ी आकास गंगा अलकेवनियस गैनेक्सी कुछ हैसित नहीं रखती है और जब इतनी बड़ी गलेक्सी भी ब्रहमांड के सामने कुछ भी नहीं है तो सूरज और धर्ती की तो बात ही छोड़ दे लिए और हम इसके सामने कुछ कहीं नहीं टिकते हैं हमारे जैसे आठ अरब लोग यानि कि हम सब पृतिवी वासी मिलकर भी ब्रहमांड के सामने कुछ भी नहीं है बनकि अगर इतने बड़े ब्रहमांड में कहीं जीवन नहीं है और सिर्थ पृतिवी पर जीवन है तो हम इतने बड़े ब्रहमांड में काफी ज्यादा अकेले हैं यहां पर ब्रहमांड जो हमारी सूच से भी बड़ा है यह पूरी तरह से वीरान है अगर ऐसा है तो यह काफी डरावना है यह हमें बताता है कि हम कितने अकेले हैं और अगर इसमें जीवन है भी तब भी हम कभी इतनी दूर तक एलियन से नहीं मिल सकते और तब भी हम अकेले ह है इस ब्रह्मांड बें जबकि यह ब्रह्मांड भी यहां आकर नहीं ठमता क्योंकि फिलहाल हम ने इसे आगे देखा भी Bay क्यूंकि ब्रहरमांड का वि forehead का विश्थार और कितना अगे हो सक्तांते है तो उसे आगे भी क्या और क्या ब्रहमांड है अगर हाँ तो क्या वो हमारे ब्रहमांड से भी बड़े है दोस्तों इस तरह सोचने का कोई अंत नहीं लेकिन एक बात तो तेह हैं अब तक ब्रहमांड की जाने गई साइज के सामने हम कुछ भी नहीं है और यही वज़ा है कि आज बैज्यानिक भी ब्रहमांड की इतनी बड़ी साइज को देखकर अचम्मित है और यह मान चुके हैं कि इस ब्रहमांड के सामने हम इंसान कुछ भी हैसियत नहीं रखते इतने बड़े ब्रहमांड में हम एक छोटी से गलेक्सी मंदाकनी आकास गंगा में मौजूद एक छोटे से सोलर सिस्टम में बसने वाले एक छोटे से तारे की चारो और मौजूद एक बहुत छोटी से ग्रह पर इस्थित काफी छोटी 200 देशों में रहने वाले 8 अरब लोगों में हम में से एक इनसान इस पुरी ब्रहमांड की सामने कोई हैसित नहीं रखता किया आपके पास खुद पर घमंड करने के लिए कोई कारण है किस वज़े से आप खुद को इस पेसल समझते हैं अगर आपके पास ऐसा कोई कारण है तो हमें बताइए क्या वज़ा है कि आप खुद पर घमंड कर सकते हैं आज से 6 करोन साल पहले धर्ती पर एक ऐसी प्रजाती मौजूद थी जिसने करी 10 करोन साल तक धर्ती पर राज किये जो खुद आकार में हम से कई गुना बड़ी और डोमिनेंट थे लेकिन सिर्फ एक एस्टरोयड ने इस पूरी प्रजाती को खत्म कर दिया ऐसे में हम इंसानों कि क्या हैसित है, सिर्फ एक बल में ब्राह्मांड आपके अस्तिता को मिटा सकता है आपके बरतमान को इतिहास में तबदिल कर सकता है तो बताईए क्या कारण है आपके पास, कि आप पुछ special हो कमेट में जरूर बताना तो दोस्तों और जो हमारी वीडियो को इन्फार्मेटिव लगीगा तो हमारी वीडियो को आई कीजिएगा और हमारी येट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इसे एक साथ नेक्स्ट वीडियो में लेंगी चाहे हैं बंदे मात्रों झाल झाल